मैं ठेकुआ बनाने का रिस्पी लेकर आया हूँ मैं बजार से डिड़ के जी मैदा लेकर आया था जिस तरह आटा गोंदते हैं उस तरह मैदे को अच्छी तरह गोंद लेंगे आटे गोंद लेने के बाद कितना मीठा खाते हैं उसके अनुसार आपचीनी डाल सकते हो अच्छी स्वाद आने के लिए इसमें इलाजी गड़ी भी डाल सकते हो गोल गोल बना कर इसे अब हम चापट कर देंगे कराही को अच्छी तरह गरम कर लेंगे और 500 गराम रिफाइन ओवेल डालेंगे जब तक ले ओवेल गरम ना हो जाए अब मेरा ओवेल गरम हो चुका है जिसमें मैं को डालेंगे कराही में तो आप देख सकते हो कि ठेकुए में कलर आना शुरू हो गया है तो बारिक बारिक करके अब हम इसे पल्टेंगे जब तक अच्छी तरह पक ना जाए तब तक ले पलाटते रहेंगे अब आच्छी तरह पक गया है तो चलो हम पतीले में नहीं है निकाल लेंगे और शब करेंगे बाइब यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कॉमेंट करके बताएं और मेरे चैनल को लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करना ना बूल